बेटमा में पंडित दीनदयाल उपाध्याय की तिरपनवीं पुण्यतिथि समर्पण दिवस के रूप में मनाई गई।
एकात्म मानवतावाद के प्रणेता युगद्रष्टा पंडित दीनदयाल उपाध्याय की तिरपनवीं पुण्यतिथि बेटमा में समर्पण दिवस के रूप में मनाई गई, जिसमें आज ग्यारह तारीख को ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट पर गुरु नानक मंडल बेटमा के कार्यकर्ताओं ने अपनी समर्पण निधि प्रभारियों को सौंपी। कार्यक्रम की शुरुआत भारत माता श्यामा प्रसाद मुखर्जी एवं पंडित दीनदयाल उपाध्याय के चित्र पर माल्यार्पण एवं दीप प्रज्वलन के साथ हुई। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए भाजपा के वरिष्ठ नेता एवं जिला पंचायत उपाध्यक्ष गोपाल सिंह चौधरी ने कहा कि समर्पण निधि की शुरुआत मध्यप्रदेश में कुशाभाऊ ठाकरे ने पंडित जी के पुण्यतिथि के बाद शुरू की थी। आजीवन सहयोग निधि का मतलब जीवन में एक बार राशि देना नहीं होता है, बल्कि जब तक हम जीवित हैं तब तक भाजपा संगठन के लिए तन, मन एवं धन का समर्पण करते रहना है। इस अवसर पर एक लाख आठ हजार रुपये की राशि मंडल प्रभारी को सौंपी, तो वहीं महिला मोर्चा ने दस हजार की समर्पण राशि भी प्रभारियों को सौंपी। इस अवसर पर क्षेत्र के समस्त पार्टी कार्यकर्ता मुख्य रूप से उपस्थित थे। बेटमा से राजेंद्र सूर्यवंशी की रिपोर्ट।
संघ, परंतु एक राजनीतिक पार्टी भी हमको बनाना चाहिए। गुरुजी ने हाँ करके और जनसंघ की स्थापना सन उन्नीस सौ इक्यावन में की और श्यामा प्रसाद जी को उसका अध्यक्ष बनाया।
दीनदयाल उपाध्याय जी की पुण्यतिथि पर आज बेटमा नगर में समर्पण दिवस मनाया गया ग्यारह तारीख ग्यारह बजे, जो कि आज समर्पण राशि एकत्रित हुई एक लाख आठ हज़ार रुपये, जो हम भारतीय जनता पार्टी जिला इंदौर को समर्पित करने जा रहे हैं।
पंडित दीनदयाल जी उपाध्याय की जन्म जयंती के अवसर पर बेटमा नगर बेटमा में गुरु नानक मंडल की ओर से कलेक्शन इकट्ठा किया गया, जो घर घर जाकर महिलाओं के द्वारा, महिला मोर्चा के द्वारा इकट्ठा किया गया। उसमें हम लोगों ने क्या दस हज़ार रुपये की राशि का हमको टारगेट दिया था, हमने वो पूरा करके वहीं पर जमा करा दिया है। और आज ये समर्पण दिवस के अवसर पर आजीवन सदस्यता के लिए सब ने मिलजुल कर यहाँ पर बियाणी गार्डन में आयोजन हुआ। उसमें हम लोगों ने हमारी जो थी वो।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।